अगर मैं आपको ये बताऊं कि ये तेरह मशीन अगर नहीं बनती तो शायद ही रोड बनाना और कंस्ट्रक्शन का काम करना बहुत ही मुश्किल हो जाता। आप भी बोलोगे ये क्या बात हुई भाई, पर अगर आप इस वीडियो को पूरा देखोगे तो अपने आप समझ जाओगे। आज की वीडियो में मैं आपको टॉप थर्टीन मशीन के बारे में बताने वाला हूं जो कि आप कंस्ट्रक्शन साइट पर अक्सर ही देखते होंगे। इस लिस्ट में जो तेरहवें नंबर पर जो मशीन है, अगर वो मशीन नहीं बनती तो शायद ही रोड बनाना पॉसिबल होता। उसके लिए वीडियो को आपको पूरा देखना होगा। इन मशीन को किस नाम से बुलाया जाता है और ये किन कामों में यूज की जाती है, ये सारी बातें मैं आपको डिटेल में हिंदी में बताने वाला हूं। चलिए वीडियो को आरंभ किया जाए। इस लिस्ट पे नंबर वन पर है व्हील लोडर। ये कुछ दिखने में ऐसे होते हैं। बेसिकली ये एक भारी भरकम मशीन है जो कि आमतौर पर मटेरियल लोडिंग के लिए यूज किए जाते हैं। ये व्हील लोडर इतने ताकतवर और फास्ट होते हैं कि कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा काम करके देते हैं। थ्री टन से लेकर आठ टन तक नॉर्मली इन साइज के व्हील लोडर को कंस्ट्रक्शन साइट पर यूज किया जाता है। एक सौ तीस से लेकर तीन सौ तीन हॉर्स पावर तक के इंजन इसमें लगे हुए होते हैं। व्हील लोडर की सबसे बड़ी खास बात होती है इसके आगे लगा हुआ बड़े साइज का बकेट, जो कि एक ही बार में फाइव से लेकर सिक्स टन तक का मटेरियल लोड कर सकता है, वो भी सिर्फ बारह से तेरह सेकंड की साइकिल स्पीड के साथ। इनके बड़े बड़े टायर इन मशीन को भारी से भारी सामान को आराम से उठाने में और लोड करने में काफ़ी ज़्यादा मदद करते हैं। ये व्हील लोडर इतने फ्लेक्सिबल होते हैं कि कंस्ट्रक्शन वगैरह के काम कम से कम समय में आपको पूरा करके देते हैं। क्या आपको ये वाली मशीन पसंद आई तो कमेंट करके अपनी अटेंडेंस जरूर लगाइए। नंबर दो पर है excavator. जी हाँ, वही जिसे आप सभी लोग हिटाची या चेन वाली मशीन के नाम से जानते हैं। इन चेन वाली मशीन को असल में excavator कह के बुलाया जाता है। सबसे ज्यादा और कंस्ट्रक्शन साइट पर कॉमन यूज होने वाली मशीन है ये। मटेरियल लोडिंग करना हो, ब्रेक करना हो, डिगिंग यानी खुदाई करनी हो, जाड़ियाँ वगैरह जो साइड में लगी है उनको हटाना हो, ये excavator बड़ी आसानी से इन सभी काम को पूरा करके देते हैं। हाइड्रोलिक फ्लूइड की मदद से चलने वाला ये मशीन इंजीनियरिंग का कमाल है, जो अपने बूम, आर्म और बकेट की मदद से इन सभी कामों को काफ़ी आराम से और बड़ी ही तेजी से करके देते हैं। इस मशीन में आप अपने काम के अनुसार अलग अलग अटैचमेंट भी लगा सकते हैं, जैसे कि rock breaker, grapple, auger, plain bucket for loading, quick coupler, ऐसे कमाल के अटैचमेंट लगाकर इस मशीन को आप सभी कामों के लिए यूज कर सकते हैं। इसे आप अक्सर ही अलग अलग जगहों पे देखते होंगे, रोड पर, माइंस वगैरह में और सॉल्ट वर्क में इसे लोडिंग के लिए भी यूज किया जाता है। नंबर तीन पर है आपका हमारा सभी का प्यारा jcb यानी backhoe loader. Construction का काम हो और मैं इसे ऐड ना करूं या हो नहीं सकता। डिगिंग करनी हो, लोडिंग करनी हो, ब्रेकर से पुराने रोड को तोड़ना हो, जल्द से जल्द एक जगह से दूसरी जगह पहुंचना हो, इसे कोई रोक नहीं सकता, खुद ऑपरेटर भी नहीं। लाइट कंस्ट्रक्शन वर्क हो, डेमोलिशन वर्क हो, मटेरियल हैंडलिंग, खड्डे वगैरह खोदने हो, पाइपिंग का काम हो, ऐसे काम में इस बेहतरीन मशीन को काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। ये एक तरह का व्हील लोडर ही है, पर इस मशीन में पीछे की ओर excavator की तरह एक अटैचमेंट लगा हुआ होता है, जिसे बूम, आर्म और बकेट शामिल है, इसीलिए इसे backhoe loader कहा जाता है। ये कमाल की मशीन के साथ आप लोडिंग और एक्सकेवेशन दोनों ही काम एक साथ कर सकते हैं। इस मशीन की ओइंग कॉस्ट भी काफ़ी कम होती है और आपको कमाई भी ज़्यादा करके देती है यह मशीन।
ये कॉमन मशीन है जो कि दिन में आप कितनी बार देखते होंगे, जिसमें सबसे ज़्यादा फेमस है jcb कंपनी। इसीलिए तो ज़्यादातर लोग इसे jcb कह के ही बुलाते हैं, हालांकि ओरिजिनली इसे backhoe loader कहा जाता है। आपको कौन सी कंपनी का backhoe loader पसंद है मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। मुझे पता है ज़्यादातर लोग इसमें jcb लिखेंगे, लेकिन मेरी पर्सनल फेवरेट है इसमें कैश। स्क्रीन पर जो आप फोटो देख रहे हो उसे बुलडोजर कहते हैं। इस मशीन के आगे की ओर एक बड़ी डोजर ब्लेड लगी हुई होती है। यह मशीन भी कंस्ट्रक्शन वर्क में काफ़ी ज़्यादा काम में ली जाती है और आसान भाषा में कहे तो जो मटेरियल होता है उसे धक्के मारने के लिए इस मशीन को यूज़ किया जाता है। बाद में ये मशीन उसी मटेरियल को लेवल भी करके देता है। ये मशीन दिखने में भले ही छोटी हो पर इसका काम काफ़ी बड़ा है, मतलब ये काफ़ी ताकतवर मशीन है। इस मशीन में excavator की तरह नीचे की ओर ट्रैक यानी चेन लगी हुई होती है और इसे बिल्कुल पीछे रीपर टूथ लगा हुआ होता है जो कि वक्त आने पर काम आता है। हार्ड मटेरियल हो उसके तोड़ के ये बिल्कुल सॉफ्ट कर देता है ताकि बुलडोजर को धक्का मारने में आसानी हो। मटेरियल लेवलिंग में ये मशीन काफ़ी कमाल का परफॉर्मेंस निकाल के देती है और अपने काम को काफ़ी आसान और फास्ट करके देती है। क्या आपने इस मशीन को कभी लाइव में देखा है तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइए कौन सी कंस्ट्रक्शन साइट पे आपने इस मशीन को काम करते हुए देखा था। नंबर पाँच पर है स्किड स्टीयर लोडर। दिखने में कुछ ऐसे होते हैं। कंस्ट्रक्शन साइट पर ये छोटे से दिखने वाले मशीन काफ़ी ज़्यादा काम में लिए जाते हैं। इसे ऐसे डिजाइन किया गया है कि टाइट स्पेस में ये अच्छे से काम कर पाए, जिस जगह नॉर्मली दूसरे मशीन नहीं जा पाते। ये काफ़ी कॉस्ट सेविंग होते हैं और काम भी काफ़ी अच्छे से परफॉर्म करके देते हैं ये अपने ओनर को। जैसे कि मटेरियल शिफ्ट करना हो, मटेरियल को हटाना हो, वेरियस अटैचमेंट लगाकर आप इस मशीन के साथ और भी काम करवा सकते हो। इस मशीन में आगे की ओर एक बड़ा सा प्लेन बकेट लगा हुआ होता है जो कि आमतौर पर लोडिंग और शिफ्टिंग के लिए यूज़ किया जाता है। और एक छोटी सी केबिन होती है जो फ्रंट से डोर ओपन होता है, उसमें बैठ के ऑपरेटर साहब इस मशीन को ऑपरेट करते हैं। मेरी पर्सनल फेवरेट है छोटी सी मशीन, आपको कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। और हाल फिलहाल में आपने इस मशीन को कहाँ देखा था मुझे मेल पे वो वीडियो शेयर भी कीजिए। नंबर छः पर है R T T articulate art art art
अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है।
articulated truck. दिखने में कुछ ऐसे होते हैं। वैसे आपने टाटा, भारत बेंज और अशोक लेलैंड के टिप्पर ट्रक देखे होंगे कंस्ट्रक्शन साइट पर, पर ये सारे लिमिटेड काम के लिए यूज़ किए जाते हैं। पर जो ये आर्टिकुलेट ट्रक होते हैं इनके लिए कोई लिमिट नहीं होती। ये नॉर्मल ट्रक से काफ़ी अलग होते हैं। बड़े बड़े टायर, वाइड कैबिन, पीछे की ओर बड़ा सा बॉक्स जिसे हम डाला भी कहते हैं। लगभग लगभग एक साथ में 50 से 60 टन तक का मटेरियल लोड कर सकता है। एक साथ इतना ज़्यादा मटेरियल लोड होने के कारण ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट काफ़ी हद तक कम हो जाती है। यह ट्रक मैक्सिमम पचास से 60 किलोमीटर प्रति आवर की स्पीड से भाग सकते हैं। और स्टोन कैरी करना हो, क्ले लोडिंग हो, सैंड लोडिंग हो या और भी मटेरियल, ये आर्टिकुलेट ट्रक आराम से कैरी कर सकता है।
और हाँ, आपको बताते चले ये ट्रक माइनिंग ट्रक से काफ़ी अलग होते हैं। देखने में बेसिकली दोनों सेम ही होते हैं, पर इस ट्रक का काम अलग ही होता है। बेसिकली इन ट्रक को बड़े-बड़े कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट में यूज़ किया जाता है। छोटी कंस्ट्रक्शन साइट पर आप शायद ये ट्रक को ना देखें, जहां पर आपको ये अशोक लेलैंड, भारतबेंज और टाटा मोटर्स के आपको टिप्पर ट्रक देखने को मिलते होंगे। और साथ पर है कॉम्पैक्ट ट्रैक लोडर। ये कुछ दिखने में ऐसे होते हैं। आपको शायद ये देखने में बिल्कुल बुलडोजर जैसे ही लगे, पर ये बिल्कुल अलग-अलग होते हैं। इन्हें मटेरियल लोडिंग, हैंडलिंग और कंस्ट्रक्शन वर्क में यूज़ किया जाता है। पहले जो हमने स्किड स्टीयर लोडर देखा उसमें नीचे की ओर टायर लगे हुए होते, लेकिन इस मशीन में नीचे ट्रैक दिए जाते हैं बिल्कुल excavator की तरह, ताकि ये ज़्यादा से ज़्यादा एफिशिएंट काम कर सके। ट्रैक होने के कारण इस मशीन में मेंटेनेंस भी कम आता है और ये मशीन भी छोटी से छोटी जगह पर जाके काम कर सकता है। आगे की ओर एक बड़ा सा बकेट लगा हुआ होता है, इसी की मदद से ये अपना सारा काम करके देते हैं। और इस मशीन के साथ भी आप अपने काम के अनुसार अलग-अलग अटैचमेंट लगा सकते हैं। तो ये भी फ्लेक्सिबल हो जाती है छोटी सी दिखने वाली मशीन। इस मशीन के कम से कम 55 हॉर्स पावर और ज़्यादा से ज़्यादा 105 हॉर्स पावर वाले इंजन लगे हुए होते हैं। और आगे की ओर एक सिंगल बूम होता है जिसे सारे काम किए जाते हैं। आपको कैसी लगी ये मशीन मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। ये जो मशीन इस लिस्ट में है वो मुझे पर्सनली बहुत ही पसंद है, मेरी फेवरेट। जी हाँ, मोटर ग्रेडर। इसके बिना शायद ही कोई रोड कंस्ट्रक्शन का काम पूरा हो सकता है। दिखने में कुछ ऐसी होती है ये मशीन जिसे हम मोटर ग्रेडर के नाम से जानते हैं। ये बेसिकली मटेरियल लेवलिंग के लिए यूज़ किया जाता है। ग्रेडर के बीच यानी सेंटर में एक बड़ी सी ब्लेड लगी हुई होती है जो कि मटेरियल यानी सरफेस को लेवल करने में मदद करता है। बेसिकली एक उबड़ खाबड़ सरफेस को प्लेन यानी समतल एक लेवल पे करना हो तो इससे सबसे ज़्यादा काम में लिया जाता है। इसकी जो ब्लेड होती है वो 8 फीट से लेकर 24 फुट तक की लंबाई तक की होती है, जो कि काम के हिसाब से यूज़ में ली जाती है। ये मोटर ग्रेडर ज़्यादा से ज़्यादा 43 किलोमीटर प्रति आवर की स्पीड तक ट्रैवल कर सकते हैं। रोड कंस्ट्रक्शन में यह कमाल की मशीन है जो कि अद्भुत काम करके देती है। अनइवन सरफेस को लेवल करना हो, रोड को मेंटेन रखना हो, ऑफ रोड में एक लाइन में रास्ता बनाना हो, जैसे कि महत्वपूर्ण कामों में इसे यूज़ किया जाता है। यूरोपियन कंट्री में कुछ जगह पे मोटर ग्रेडर को बर्फ़ हटाने के लिए भी यूज़ किया जाता है। जो रास्ते में बर्फ़ जम जाती है उसे हटाने के लिए भी मोटर ग्रेडर को यूज़ किया जाता है। यह मशीन वेरिएबल एचपी के साथ काम करती है। वेरिएबल एचपी मतलब कम काम हो तो कम एचपी पे काम करेगी, भारी काम हो तो ज़्यादा एचपी पे काम करेगी। इससे आपका फ्यूल कंजप्शन काफ़ी सेव होता है। आपको कैसी लगी ये मशीन मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। क्या इससे पहले इस मशीन का नाम आपको पता था? बताइए बताइए जरूर बताइए।
नंबर नाइन पर है कॉम्पैक्टर। देखने में बिल्कुल रोड रोलर जैसा है, पर आप बिल्कुल कंफ्यूज मत होना, दोनों ही अलग अलग मशीन है। ये बेसिकली कंस्ट्रक्शन साइट पे जो न्यू कंस्ट्रक्शन का काम होता है वहाँ सॉइल को कंप्रेस करने में यूज़ किया जाता है। जैसे इसका नाम है कॉम्पैक्टर, वैसे ही इसका काम है नीचे जो सरफेस होती है उसको कॉम्पैक्ट करना, मतलब मजबूत करना। देखने में कुछ ऐसा दिखता है मशीन। इस मशीन के आगे की ओर एक ड्रम लगा हुआ होता है जिससे सारा काम किया जाता है। ये वाइब्रेट करता है और नीचे जो पार्टिकल होते हैं उन्हें कंप्रेस करता है, जो गैप्स होते हैं उन्हें फिलअप करता है ताकि एक अच्छी फाउंडेशन तैयार की जाए। ये बहुत ही काम की मशीन है जो कि हर कंस्ट्रक्शन साइट पर आप देखते होंगे और यह मशीन कंस्ट्रक्शन साइट पे होने भी चाहिए, जो कि जो सरफेस होती है उसको कॉम्पैक्ट करके सरफेस को मजबूत करता है ये मशीन। नंबर दस पर है हाइड्रा। इसे तो आप सभी जानते ही होंगे, हर जगह इस मशीन को देखा जाता है। आपको रोड पर कितनी बार ये मशीन सामने आती होगी। बेसिकली इसे मोबाइल क्रेन कहा जाता है, पर यह हाइड्रोलिक फ्लूइड की मदद से काम करती है, तो इसे प्यार से लोग हाइड्रा भी बुलाते हैं। प्यार से तो कुछ भी बुला लो। हाइड्रा को बेसिकली मटेरियल लिफ्टिंग और शिफ्टिंग के लिए यूज किया जाता है, पर आजकल हाइड्रा कंस्ट्रक्शन साइट पर एक महत्वपूर्ण भाग बन गया है। आठ टन से लेकर सिक्सटीन टन तक का मटेरियल ये आराम से लोड और लिफ्ट कर सकता है। कंस्ट्रक्शन साइट पर खंबे वगैरह को एक जगह से दूसरी जगह लगाने, बैरियर लगाने हो, स्टील की फ्रेम लिफ्ट करनी हो, हेड पर काम करना हो, मतलब ऊंचाई पर काम करना हो, ऐसे सारे काम ये हाइड्रा बहुत ही आराम से करके देता हो। कुछ कुछ जगह पे तो इसको लाइट लाइट फिटिंग के लिए भी यूज किया जाता है। इस लिस्ट में नंबर इलेवन पर है आरएमसी, जिसे रेडी मिक्स कंक्रीट कहा जाता है। दिखने में कुछ ऐसी होती है आरएमसी। पीछे की ओर एक गोला लगा हुआ होता है जिसमें रेडी मिक्स कंक्रीट डाला जाता है। जो बेचिंग प्लांट होते हैं जहां रेडी मिक्स कंक्रीट को बनाया जाता है, इस आरएमसी में उनको लोड किया जाता है और कंस्ट्रक्शन साइट पर रेडी मटेरियल के तौर पे इनको भेजा जाता है। ये बड़े-बड़े प्रोजेक्ट में बहुत ही काम में लिए जाते हैं। बेसिकली वाटर, सैंड, सीमेंट और क्रश स्टोन को बेचिंग प्लांट में मिक्स किया जाता है और इस आरएमसी के द्वारा अलग-अलग कंस्ट्रक्शन साइट पे भेजा जाता है। कंस्ट्रक्शन साइट पर यह बहुत ही महत्वपूर्ण इक्विपमेंट है। ज़्यादा क्वांटिटी में रेडी मिक्स कंक्रीट को कंस्ट्रक्शन साइट पर पहुंचाता है और इसमें मटेरियल की क्वालिटी एकदम बेस्ट क्वालिटी की होती है, क्योंकि इसमें जो सैंड, सीमेंट और क्रश स्टोन को मिक्स किया जाता है वो सारे कंप्यूटराइज होते हैं, तो गलती की कोई गुंजाइश नहीं होती। आप सभी ने कुछ ऐसे दिखने वाले आरएमसी बहुत देखे होंगे। इन्हें ट्रक की चेसिस पे फिट किया जाता है, इसलिए ये आसानी से मूव भी हो सकते हैं एक जगह से दूसरी जगह पे। जब बड़े-बड़े कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट को कंप्लीट करना हो तो एक बड़ी भारी भरकम मशीन की जरूरत होती है। ऊंची बिल्डिंग बनानी हो, हाइट पर काम करना हो, ग्राउंड लेवल से कोई मटेरियल ऊपर की ओर ले जाना हो, तो इन सभी कामों के लिए यूज में ली जाती है टावर क्रेन, जो कि इस लिस्ट में बारहवें नंबर पर है। दिखने में कुछ ऐसी होती है।
आप सभी ने बड़े बड़े शहरों में जब बड़ी बड़ी बिल्डिंग बन रही होती है तो इसे जरूर देखा होगा। इसका नाम टावर क्रेन इसीलिए रखा गया है क्योंकि इसका स्ट्रक्चर बिल्कुल टावर जैसा ही होता है। इन कामों में मोबाइल क्रेन को भी यूज़ किया जा सकता है, पर इतनी हेड पे काम करना हो तो टावर क्रेन के अलावा कोई ऑप्शन नहीं बचता। इन टावर क्रेन को ऑपरेट करना बहुत ही डेंजरस काम होता है। इतनी ऊंचाई पर काम कर रहे हो तो गलती की कोई गुंजाइश नहीं होती। लेकिन दिन ब दिन इन टावर क्रेन का इस्तेमाल कंस्ट्रक्शन के कामों के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़ हो रहा है। सबसे लास्ट और तेरहवें नंबर पर जो मशीन है उसे स्पेशली रोड बनाने के लिए यूज़ किया जाता है। अगर यह मशीन नहीं बनती तो शायद हमें जंगलों में गाड़ी चलनी पड़ती। रोड पेविंग मशीन, ध्यान से देखिए इस मशीन को जो रोड को बनाने में यूज की जाती है। आपने अक्सर न्यू रोड बनते वक्त इस मशीन को देखा होगा। ये एक कमाल की मशीन है जो कि ऐसे मैकेनिज्म के साथ काम करती है कि इतनी आसानी से ये रोड को बनाती है कि पूछो ही मत। चलो पूछ लो। जो गर्म डामर होता है वो इसके ऊपर के अंदर डाला जाता है और ये बिल्कुल एक लेयर के जैसे डामर को नीचे बिछाता है, यानी पेविंग करता है, इसीलिए इसे पेविंग मशीन कहा जाता है। साथ में बड़ा सा वाइड एरिया ये कवर करता है, तो जल्द से जल्द और परफेक्ट रोड कंस्ट्रक्शन का काम ये मशीन करके देती है। अगर मैं कहूं तो यह गलत नहीं होगा कि रोड बनाने के लिए ये मशीन किसी आशीर्वाद से कम नहीं है। दोस्तों यही था आज के इस वीडियो में। और वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है, तकरीबन सात दिन हो गए। पसंद आया हो तो कमेंट करके एक लाइक जरूर कर दीजिए। अगर आप top backhoe loader company in India के बारे में डिटेल में वीडियो देखना चाहते हैं तो अपने लेफ्ट साइड पर क्लिक कर सकते हैं। वहीं मिलते हैं। थैंक यू, धन्यवाद, जय माता जी।